नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। आपको बता दें कि बंगाल में भारतीय जनता पार्टी वर्सेस Mamata Banerjee के बीच ये जुबानी जंग तेज हो चुकी है। जी हां, वो पूरा मामला क्या है आपको आज हम विस्तार से बताएंगे, क्योंकि ये विस्तार जानना आपको बेहद जरूरी है, क्योंकि Amitabh Bachchan बंगाल पहुंचते हैं, kolkata में एक फिल्म फेस्टिवल होता है और खुले मन से ये कहते हैं कि अभिव्यक्ति की आजादी नहीं रह गई है। तमाम कहीं ना कहीं वो निशाना इनडायरेक्टली भारतीय जनता पार्टी पर साधते नजर आ रहे हैं और वहीं इस बात के बाद भारतीय जनता पार्टी ने पलटवार किया है। ये कह रही है कि Amitabh Bachchan से देश के सुपरस्टार हैं, इससे ज्यादा उनसे कुछ भी उम्मीद नहीं की जा सकती थी, क्योंकि वो बंगाल के खुले मन से ये बात कह रहे हैं। यानी साफ तौर पर BJP ने ये तंज कसा है कि अगर वो बंगाल पहुंचते हैं, जहां Mamata Banerjee रहती हैं, उनका राज चलता है, बंगाल जलता है, लेकिन उस पर तो Amitabh Bachchan कुछ नहीं कहते हैं, लेकिन जब वो फिल्म फेस्टिवल में पहुंचते हैं तो तमाम उन्हें अभिव्यक्ति की आजादी याद आती है, सिनेमा याद आ जाती है कि सिनेमा आजकल सिनेमा में क्या हो रहा है। चलिए पूरे विस्तार से आपको बताते हैं कि क्यों आखिर भारतीय जनता पार्टी आज इतनी नाराज हो चुकी है Amitabh Bachchan से और कह रही है कि Amitabh Bachchan से इससे ज्यादा कोई उम्मीद नहीं लगाई जा सकती थी। आपको बता दें कि kolkata फिल्म फेस्टिवल के दौरान ये राजनीति गरमाई है और जहां फिल्म फेस्टिवल में फिल्म स्टार और भाजपा नेता मिथुन चक्रवर्ती को आमंत्रित न किए जाने पर भी भारतीय जनता पार्टी ने टीएमसी पर हमला बोला है। इसके साथ ही सौरव गांगुली को भी इनविटेशन नहीं मिलता है, जिसके बाद से BJP लगातार ये क्वेश्चन कर रही है कि आखिर इस बात की जवाबदेही Mamata Banerjee कब तय करेंगी कि वो फिल्म फेस्टिवल में भारत के सुपरस्टार मिथुन चक्रवर्ती जैसे अभिनेता को क्यों नहीं बुलाते हैं और इसके साथ-साथ देश के बड़े क्रिकेटर में शुमार सौरव गांगुली को भी वहां पे इनविटेशन नहीं मिलता है। आपको बता दें कि फिल्म फेस्टिवल के दौरान सुपरस्टार Amitabh Bachchan के बयान को भी लेकर BJP बंगाल की Mamata Banerjee सरकार पर हमलावर है। जहां आपको बता दें कि इस बंगाल के बयान के बाद, Amitabh Bachchan के बयान के बाद BJP के केंद्रीय सह प्रभारी अमित मालवीय और केंद्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष ने राज्य में हिंसा को लेकर तंज कसा है और वहीं टीएमसी सांसद और बंगाली अभिनेत्री नुसरत जहां भी उनके बचाव में आई है, टीएमसी के बचाव में। तो चलिए पूरे विस्तार से आपको बताते हैं कि Amitabh Bachchan ने पहले खुले मन से क्या कहा, उसके बाद अमित मालवीय ने इसकी जवाबदेही क्या तय की। आपको बता दें कि Amitabh Bachchan ने यह कहा है कि उन्नीस के सिनेमेटोग्राफ अधिनियम ने सेंसरशिप की रूपरेखा निर्धारित की, जो अभी भी बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन द्वारा लागू है। मंच पर मेरे सहयोगी मुझसे सहमत होंगे कि इन दिनों नागरिक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर सवाल उठाया जा रहा है। जी हां, इशारा कहीं ना कहीं कि अभिव्यक्ति की आजादी छिन चुकी है, स्वतंत्रता छिन चुकी है। देश के बड़े सुपरस्टार हैं, वो क्या तय करना चाह रहे हैं? भाजपा और तमाम जनता आज ये सवाल Amitabh Bachchan पर उठा रही है कि Amitabh Bachchan से ऐसी उम्मीद नहीं की जा सकती थी, क्योंकि कहीं ना कहीं वो साफ तौर पर गलत दिशा में जा रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि Amitabh Bachchan के इस बयान के एक नए विवाद को जन्म दे दिया है और Amitabh Bachchan के बयान के बाद भाजपा IT cell के प्रमुख और पश्चिम बंगाल के सह प्रभारी अमित मालवीय ने Mamata Banerjee सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट किया कि Amitabh Bachchan के इस शब्द को अधिक उपयुक्त नहीं माना जा सकता है। इसका मतलब है उनसे कोई उम्मीद नहीं लगाई जा सकती है। वो बंगाल में खड़े हैं, बंगाल में Mamata Banerjee के लिए ही उन्हें बात करनी पड़ेगी। तो आखिर वो देश के अभिनेता कैसे हुए, देश के सुपरस्टार कैसे हुए? जब वो कहीं पहुंचते हैं तो उनके बोल बोलते हैं, यानी Mamata Banerjee के बोल बोलते हैं। आपको बता दें कि उन्होंने, अमित मालवीय ने यह भी लिखा है कि क्योंकि वो kolkata में Mamata Banerjee के मंच पर बोल गए थे, या उस अत्याचारी को आईना दिखाने जैसा है जिसके नेतृत्व में भारत ने चुनाव के बाद सबसे ज्यादा खूनी हिंसा देखी है। Mamata Banerjee बंगाल की छवि को खराब कर रही हैं। तमाम भाजपा आज हमलावर हो गई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि शायद से यह भी कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर मिथुन चक्रवर्ती को इनविटेशन क्यों नहीं मिलता है। मिथुन चक्रवर्ती ने भी लिखा था कि पोस्ट इलेक्शन के बाद बंगाल में एक बार फिर से Mamata Banerjee की वापसी के बाद पूरा बंगाल जल रहा है। जी हाँ, पूरा बंगाल जल रहा है। हमने देखा था किस तरीके से वहां हिंसा होती है और Amitabh Bachchan को बुलाया जाता है मंच पर, मिथुन चक्रवर्ती को इनवाइट नहीं किया जाता है, देश के बड़े क्रिकेटर सौरव गांगुली को इनवाइट नहीं किया जाता है और कहीं ना कहीं 2024 के पहले Mamata Banerjee का ये मेगा प्लान तैयार हो चुका है कि कुछ अगेंस्ट बात करें। इसके साथ ही आपको बता दें, लगातार जनता ये भी कह रही है कि आखिर इन दिनों देश विरोधी बयान इतने क्यों तेज हो गए हैं। और जिस तरीके से आपको बता दें कि उन्होंने जिस तरीके से सिनेमा की बात की तो लगातार Pathaan को लोग Boycott कर रहे हैं। कहीं ना कहीं बता, बताया जा रहा है कि देश में एक धर्म को आघात करने के लिए कहीं ना कहीं भगवा रंग पहनाया जाता है अभिनेत्री को। खैर, ये तमाम बातें आपको हमने पहले भी दिखाई हुई है, लेकिन जिस तरीके से ये मिथुन चक्रवर्ती को नहीं इनवाइट किया जाता है, BJP लगातार टीएमसी पर हमला बोल रही है। आपको बता दें कि उन्होंने ट्वीट पर वो भी निशाना साधा Mamata Banerjee पर कि आपने सौरव गांगुली को ब्रांड एम्बेसडर नहीं बनाया, लेकिन shahrukh khan को बना दिया। ये इसलिए दर्शकों क्योंकि सौरव गांगुली वहीं के हैं और सीधे आपको सीधे तौर पर देश के बड़े क्रिकेटर हैं, बड़े खिलाड़ी रहे हैं, काफी इज्जत उन्हें आज जनता उन्हें बहुत सम्मान करती है। लेकिन आप shahrukh khan को बुलाते हैं जो तमाम पहले भी बयानों से बचते नहीं हैं और लगातार जनता हमलावर हो गई है, shahrukh khan के Pathaan को लगातार Boycott कर रही है।
और इसी तरह उन्होंने ये भी कहा है कि वो हमेशा सफल बंगालियों को नीचा दिखाती है, यानी सफल बंगाली एक तरफ मिथुन चक्रवर्ती और एक तरफ सौरव गांगुली। तो लगातार ये जुबानी जंग बंगाल में तेज हो चुकी है। इसके बाद आपको बता दें कि लगातार टीएमसी के नेता भी कूद पड़े हैं, भाजपा के पर तंज कस रहे हैं। लगातार ये जुबानी जंग तेज हो गई है और नुसरत जहां ने भी मालवीय को घेरा है, निशाना साधा है। मतलब अमित मालवीय ने जिस तरीके से BJP के लिए बयान दिया है कि आपने उनको इनवाइट नहीं किया लेकिन शाहरुख को ब्रांड एम्बेसडर बना दिया। इसके साथ ही आपको बता दें कि Mamata Banerjee ने यह भी कहा है कि बंगाल किसी के सामने झुकता नहीं है, वो भीख नहीं मांगता है। और हमेशा ही ये देखा जाता है कि जब कुछ भी होता है तो ये कहती है Mamata Banerjee कि केंद्र सरकार हमें फंड नहीं दे रही है, काम नहीं करने दे रही है, और एक तरफ बंगाल किसी के सामने झुकता नहीं है। इसके पहले भी आपको हम बता दें कि हमने ये तमाम मुद्दों पर चर्चा की थी कि किस तरीके से Mamata Banerjee ने कहा है कि मैं अब पैर पर गिरूं प्रधानमंत्री के, केंद्र सरकार रिलीफ नहीं देती, फंड नहीं देती। लगातार कहीं ना कहीं Mamata Banerjee कुशासन की तरफ बढ़ती जा रही हैं और कहा यह जा रहा है कि बंगाल जिस तरीके से जल रहा है, आगे बंगाल की स्थिति और भयावह हो जाएगी। और इसी को लेकर आज तमाम बंगाली जो बंगाल के लिए अच्छी सोच रखते हैं वो आज इतने ज्यादा परेशान हो चुके हैं कि Mamata Banerjee के खिलाफ भी कई लोग अब उतर आए हैं। आपको बता दें लगातार जिस तरीके से उनके सांसद हैं, उनके नेता उनका बचाव करते हैं, तो कहा यह जा रहा है कि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव पर इसका बहुत बड़ा गहरा असर पड़ेगा। और इसके साथ ही देश के बड़े सुपरस्टार में शुमार Amitabh Bachchan के बयान को, इस बयान के बाद से आने वाले समय पर फिल्मों का और Boycott जनता करे, क्योंकि लगातार जनता नाराज है कि आखिर क्या वो कारण है कि तमाम बड़े सुपरस्टार अभिव्यक्ति की आजादी को लेकर सामने आ जाते हैं। इसके पहले deepika padukone जेएनयू जाती हैं और जेएनयू में देश के खिलाफ रहने वाले लोगों का साथ देती हैं और आज वही हश्र हो रहा है। आज तमाम deepika padukone की फिल्मों को Boycott किया जा रहा है और इसी बात को लेकर आज नुसरत जहां ने भी कहा है, खैर वो BJP की तरफ उन्होंने, उनका निशाना था कि फिल्मों में आजादी नहीं है, पत्रकारों को आजादी नहीं दी जाती है। तो तमाम जनता आज एक क्वेश्चंस कर रही है कि आखिर देश विरोधी जब बात होती है तो उसमें अभिव्यक्ति की आजादी की बात कहां से आ जाती है। यानी आप देश विरोधी बात जमकर करें, उस पर आपको आजादी मिले तो ये कहा जाएगा कि भारत में स्वतंत्रता है। यानी एक तरफ एक पाला देश के खिलाफ बोलता है और एक पाला देश के लिए बोलता है। तो तमाम ये जनता आज क्वेश्चंस कर रही है कि आखिर सुपरस्टार्स को क्यों इनवाइट किया जाता है, ये बोलने के लिए कि अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है और देश के बड़े सुपरस्टार को उसी फिल्म फेस्टिवल में इनवाइट नहीं किया जाता है, देश के बड़े खिलाड़ी को इनवाइट नहीं किया जाता है, इसलिए शायद वो उनके विचारधारा के लोग नहीं हैं। तो तमाम आज बंगाल में एक बार फिर से राजनीति चरम सीमा पर है और लगातार Mamata Banerjee पर लोग जमकर निशाना साध रहे हैं। तो आप अमित मालवीय के इस बयान को किस तरीके से देखते हैं, हमें जरूर बताइए कि उन्होंने कहा है कि बंगाल के मंच पर Amitabh Bachchan से इससे ज्यादा कोई उम्मीद नहीं जताई जा सकती थी। फिलहाल आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमेशा ही the News से जुड़ने के लिए।